आज मैं बनाने जारी हूं मटन और बटाटे का मसालेदार चटपटा कॉर्मा तो चलो पनाने की तरफ चलते हैं यह देखिए यह आदा किलो मटन है जो कि मैंने अच्छी तरह से वाश करके और इसके मीडियम पीस करके रखा है इसे हम उसकुकर में डालेंगे वाइल के लिए अब इस पे जाएंगा टेस्ट के हिसाब से नमक, आदा चमचा, हल्दी, इसे मिक्स करेंगे इसे बोल्स के लिए रखेंगे ग्यास अन करके अब हम इसमें आदा गलास पानी ला लेंगे और 4 से पास सीटी लेंगे 4 से पास हो चुकी है हमारा मटाइम गल चुका है हम इसे अब साइक पे रखते है अब हम बुसरा काम करते हैं हमारा तेल गरम हो चुका है और ये देखी ये प्याज ये बड़ी तीन प्याज है ये मैंने इस तरह काटी है लंबे-लंबे ये पूरे एक खटी डालना है प्लेब को हाई रखना है और इसे हमें गोल्डन ब्राउन करना है प्याज डार ब्राउन हो गई है अभी हम इसे इकालेंगे प्लेट में अब हम इसमें डालेंगे तीन बड़े चमचे ऑई और ऑवाईल को अछी तरह Too Good और आधे तरह से लखी बड़ी ब्राउन हो चुके है अब इसमें इसे प्लेट में मिनी कालेंगे और कृमित पारओ कर दोथे फासें अब हम इस控 Pas льं निकालेंगे तो जिस ओईल में हम नहीं आलू को भुना था उसी ओईल में हम एक प्यास को कट करकर एर करेंगे प्यास को जादा ब्राउन ने करना है अब हम उसके डाले है एक चुम्चा भर अदग लेशन के प्यास के साथ जाइक ब्राउन करेंगी तो जादा और अधर प्रेसर हमारा अच्छी तरह से लाइख ब्राउन हो चुका है अब यहां देखिए अब आती मसाली की बारी ये दो चम्चा मिल्ची पॉडर ये एक चम्चा कश्मीरी रान मिल्च ये दो चम्चा धन्या पॉडर और ये हमारा घर का बनावा गरा मसाला य अब डालेंगे टमैटो, मसालो के साथ टमैटो को अच्छी तरह से बूलेंगे, अब हम इसमें आलो डालेंगे, और इसे भी मसालो के साथ अच्छी तरह से बूलेंगे, अब हमारे अलो अच्छी तरह बून चुके है, अब हम इसमे डालेंगे, एक कटोरी भर धाई, ये पचास गिरामे पूरा, इसे अच्छी तरह मसालो के साथ में मेच करेंगे, हमारा मसाला अच्छी तरह से बून चुका है, देखिए, मसाले ने ओइल भी छोड़ दिया है, अब हम इसमें डालेंगे, बॉइल किया हुआ मटन, पूरा एक खट्टा जाल देंगे, इक साथ में, और इसे अच्छी तरह से मसालो के साथ लिक्स करेंगे, ममा इसकी स्मेल तो गहत अच्छी आ रही है, कर्मा मसालेदार जो चट्पटा बनता है ना, तो इसकी खुश्बू दूर दूर तब फैलती है, ममा इसकी स्मेल तो बहुत अच्छी आ रही है, वाकई में यह बहुत अच्छा लग रहा है, कर्मा मसालेदार और चट्पटा हमने ऐसा बनाया कि दूर दूर तक इसकी खुश्बू फैलेंगी, और यह जो प्याजे मेने तला है, इसे अब इस तरह से हाथों से हमें बारिक करना है, इस तरह देखी है, थोड़ा दरदरा रखना है, ज्यादा बारिक नहीं करना है मिक्सर में, हाथों से इसे दरदरा करना है, अब हम इसमें यह तरह हुआ प्याजा लेगी, और इसे भी अच्छी तरह से मसालों में मिक्स करेंगी पेस्टी हिसाब से हम नमु डालेंगे अच्छी तरह से मसालों में पेलाएंगे हमारा कौर्म बन के तयार है अब हम उसे प्रेक में सर्फ परेंगे हमारा मसालिदर खौर्मा बन के तयार हो चोका है देखिए इतना लाजवाब और शांदार लग रहा है और खाने में भी बहुत टेस्टी अब जुरू ट्राइ कीजिए और मुझे कॉमेंट्स करके बताईए कि कैसा बना ममा आपको अच्छी लगी या नहीं मुझे पता आपको जरू अच्छी लगी आप इसे ट्राइ करोगे ना मुझे पता है यह जरू ट्राइ करना यह बहुत ज्यादा डिलीशिस दिश है